इस वीडियो में हम Biology का एक टॉपिक है evolution, जैव विकास, तो इसके क्वेश्चन यहाँ पर देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, समवृत्ति अंग एनालॉजिस ऑर्गन्स किसे कहते हैं? तो देखिए इनमें से तो कौन सा हो जाएगा, इनमें से हो जाएगा चमगादड़ के पंख और तितली के पंख। तो ये दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है समजात अंग और दूसरा होता है समरूप अंग। समरूप अंग को ही हम समवृत्ति अंग भी कहते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि समरूप या समवृत्ति अंग एनालॉजिस ऑर्गन्स किसे कहते हैं। ऐसे अंग जो समान कार्य के लिए उपयोगी हो जाने के कारण समान दिखाई देते हैं, परंतु उनकी मूल संरचना एवं भ्रूणीय परिवर्धन में भिन्न होते हैं, वे समरूप अंग कहलाते हैं। यानी कि इसमें क्या हो रहा है कि जो उसकी मूल रचना है वो भिन्न होती है, लेकिन उनके जो काम होते हैं वो सेम होते हैं। तो इनमें एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे तितली हो गए, पक्षियों तथा चमगादड़ के जो पंख हो गए, ये सभी क्या होते हैं, उड़ने के काम करते हैं और देखने में एक समान लगते हैं, परंतु इन सभी की उत्पत्ति अलग अलग ढंग से हुई है। तितली भी अपने पंख से उड़ती है, पक्षियाँ, चमगादड़ ये भी। तो ये लगता है कि इनके जो काम हैं वो एक समान है और दिखने में भी एक समान लगते हैं, लेकिन इनकी जो उत्पत्ति हुई है वो अलग अलग ढंग से हुआ है। तो इसलिए इनको क्या कहा जाता है, समरूप अंग कहा जाता है। और दूसरी बात आती है समजात अंग, जिसको हम बोलते हैं होमोलॉजस ऑर्गन। तो ये क्या होता है, वैसे अंग जो विभिन्न कार्यों के लिए उपयोगित हो जाने के कारण काफ़ी असमान दिखाई देती हैं, परंतु मूल रचना एवं भ्रूणीय परिवर्धन में समान आता है, वो क्या कहलाते हैं, समजात अंग कहलाते हैं। अब जैसे इनके एग्जाम्पल जो सील के प्लीपर होते हैं, चमगादड़ के जो पंख होते हैं, घोड़े की अगली टांग, बिल्ली का पंजा तथा मनुष्य के हाथ की मौलिक रचना एक जैसी ही होती है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है डार्विनिज्म है। तो डार्विनिज्म क्या है? ये है एक प्राकृतिक चयन। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। प्राकृतिक चयन का जो सिद्धांत है वही क्या कहलाता है, डार्विनिज्म कहलाता है। Origin of species natural selection पुस्तक की रचना किसके द्वारा किया गया था? चार्ल्स डार्विन के द्वारा ही किया गया था। उपार्जित लक्षणों की वंशागति सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? वो जो किया गया था लैमार्क के द्वारा किया गया था। फर्स्ट ऑप्शन में लिखा है उपार्जित लक्षणों की वंशागति, तो इसका जो सिद्धांत है वह लैमार्क के द्वारा दिया गया था। लैमार्क ने फिलोसॉफिक जूलॉजी नामक पुस्तक भी रचना की थी। नेक्स्ट है उत्परिवर्तन का सिद्धांत, म्यूटेशन थ्योरी। इसका सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? ह्यूगो डी ब्रीज के द्वारा दिया गया था और इनके अनुसार जाति की उत्पत्ति अचानक परिवर्तन के कारण होता है। जीवों में अचानक परिवर्तन को हम क्या कहते हैं? उत्परिवर्तन कहते हैं। नेक्स्ट है डार्विन का सिद्धांत। डार्विन का सिद्धांत क्या है? ये ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा, प्राकृतिक चयन या नेचुरल सिलेक्शन। ये जो सिद्धांत है वह डार्विन के द्वारा दिया गया था। योग्यता की उत्तरजीविता का प्राकृतिक चयन दोनों एक ही सिद्धांत हैं, यानी कि सर्वाइवल ऑफ the fittest और नेचुरल सिलेक्शन दोनों ही एक ही सिद्धांत हैं। और यह सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? डार्विन के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट है आर्कियोप्टेरिक्स किनका संयोजन था? आर्कियोप्टेरिक्स जो संयोजन है वह किसका है? सरीसृप और पक्षियों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, निम्नलिखित में से किस युग में कोई जीवन नहीं था? तो इनमें से देखिए कौन सा ऐसा युग है जिसमें कोई भी जीवन नहीं था? तो आंसर हो जाएगा एजोइक। एजोइक युग ऐसा युग था जिसमें कोई भी जीवन नहीं था। अब जानते हैं यहाँ पर कुछ युग के बारे में। पैलिजोइक, यहाँ पे जो ऑप्शन लास्ट दिख रहा है पैलिजोइक, तो यहाँ पर क्या था? इसे प्राथमिक युग भी कहा जाता है। इसी युग में वनस्पति और जीवों की उत्पत्ति हुई थी। तो यहाँ पर क्या हो गया? वनस्पति और जीवों की उत्पत्ति हुई थी। और जो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन दिख रहा है कैम्ब्रियन काल, तो यहाँ पर क्या हुआ था? पैजिजोइक काल के अंतर्गत ही कैम्ब्रियन काल भी आता है और पुराजीवी महाकल्प का प्रारंभिक काल कैम्ब्रियन के नाम से ही जाना जाता है। यानी कि ये जो पैलिजोइक है इसी के अंतर्गत कैम्ब्रियन आता है और पैलिजोइक का जो प्रारंभिक काल है वही क्या कहलाता है? कैम्ब्रियन काल कहलाता है। नेक्स्ट है मेसोजोइक काल। तो मेसोजोइक इसे द्वितीय युग भी कहा जाता है। इसे ट्रियासिक, जुरासिक व क्रिटेशियम कालों में बांटा गया है। जुरासिक काल में क्या थे? डायनासोर की उत्पत्ति हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्परिवर्तन का सिद्धांत म्यूटेशन थ्योरी किसके द्वारा दिया गया था? तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि उत्परिवर्तन का सिद्धांत जिसको कि म्यूटेशन थ्योरी कहा जाता है यह किसके द्वारा दिया गया था? ह्यूगो डी ब्रिज के द्वारा दिया गया था। अचानक परिवर्तन को ही क्या कहा जाता है? उत्परिवर्तन कहा जाता है और इसी का सिद्धांत दिया था ह्यूगो डी ब्रिज ने।
नेक्स्ट है, म्यूटेशन का कारण है। तो म्यूटेशन जो होता है, उत्परिवर्तन होता है, इसका कारण क्या है? तो इसके कारण क्या क्या हो सकते हैं? क्रोमोसोम में परिवर्तन, जीन में परिवर्तन और डी एन ए में परिवर्तन, ये सभी किसके अंतर्गत आएंगे? म्यूटेशन के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है, डायनासोर का सुनहरा काल किस महाकल्प को कहा जाता है? आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मीसोजोइक काल। तो डायनासोर का सुनहरा काल कहा जाता है मीसोजोइक काल को। इस काल के ट्रियासिक काल को रेप्टाइला एरा भी कहा जाता है। इस काल को तीन मुख्य उपकाल में विभाजित किया गया है, पहला ट्रियासिक, जुरासिक और क्रेटासिस। नेक्स्ट है, जीवन की उत्पत्ति किस महाकल्प में हुई है? तो जीवन की जो उत्पत्ति हुई है ये प्री कैम्ब्रियन काल में हुई है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। जीवन की उत्पत्ति प्री कैम्ब्रियन महाकाल में हुई है और प्री कैम्ब्रियन काल, इस काल में रीढ़ विहीन जीव का प्रादुर्भाव हो गया था। और सीनोजोइक काल, इसे नवजीवी महाकल्प भी कहा जाता है, इसे तृतीय या टर्शरी युग भी कहा जाता है। इसे येरा के पैलियोसिन काल में सर्वप्रथम स्तनपायी व पुच्छहीन बंदरों का आविर्भाव हुआ था। नेक्स्ट है, आधुनिक मानव के अभिनव पूर्वज थे। तो जो अभी आधुनिक मानव हैं इनके पूर्वज कौन थे? तो ये थे क्रोमैग्नॉन मानव। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। आधुनिक मानव अथवा होमोसैपियंस के अभिनव पूर्वज निएंडरथाल मानव थे और इनकी आयु जो ये किसके अंतर्गत आते हैं? क्रोमैग्नॉन मानव के अंतर्गत आते हैं और इसकी आयु आज से बीस हजार से तीस हजार वर्ष पूर्व आकलन की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव की उत्पत्ति किस युग में हुई थी? मानव की उत्पत्ति का युग कौन सा है? प्लायोसिन। प्लायोसिन युग में मानव की उत्पत्ति हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, चट्टानों पर रंगीन चित्रकारी सर्वप्रथम किसने की थी? तो चट्टानों पर जो हम चित्रकारी करते हैं उसमें रंगीन चित्रकारी सबसे पहले किसके द्वारा किया गया था? निएंडरथल मानव के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव विकास evolution ऑफ मैन कहाँ हुआ? तो जो evolution ऑफ मैन इनका जो विकास हुआ यह मध्य एशिया में हुआ ऐसा माना जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन आधुनिक मानव का सबसे निकट संबंधी है? तो आधुनिक जो मानव है इसका सबसे निकट जो संबंधी है वह कौन सा है? गोरिल्ला, जिसको हम चिंपैंजी भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन हो जाएगा, ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया था? आंसर हो जाएगा डार्विन। डार्विन ने ही origin of species natural selection नामक पुस्तक जो है वह लिखा था। नेक्स्ट है जीवन की उत्पत्ति नामक पुस्तक को किसने लिखा था? तो आंसर हो जाएगा ओरिजिन ऑफ लाइफ, इसके जो लेखक हैं वह कौन है? ओपेरिन। ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पूछे तो वहाँ क्या होगा? वहाँ पर होगा डार्विन। और ओरिजिन ऑफ लाइफ अगर पूछे तो लाइफ के लिए हम क्या लगाएंगे? ओपेरिन। इन्होंने इस पुस्तक में जीवन की उत्पत्ति के बारे में विस्तार पूर्वक वर्णन किया है, तो ये बुक इनकी है, याद रखेंगे। नेक्स्ट है निम्नलिखित प्राइमेट में मनुष्य का निकट संबंधी कौन सा है? तो इनमें से मनुष्य का निकट संबंधी हमें जस्ट दो तीन क्वेश्चन के आगे ही देखा है, ये कौन हो जाएंगे? गोरिल्ला। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चमगादड़, टिड्डे एवं कबूतर के पंख क्या होते हैं? जो चमगादड़ हो गए, टिड्डे हो गए, कबूतर के पंख, ये सभी किसके अंतर्गत आएंगे? तो आंसर हो जाएगा समरूप। समरूप के अंतर्गत आएंगे। समरूप में मैं क्या बताई थी, ऐसे अंग जो सामान्य कार्य के लिए उपयोजित हो जाने के कारण समाहित दिखाई देते हैं, परंतु उनकी जो मूल रचना होती है, भ्रूणीय परिवर्धन होता है, उनमें भिन्न होते हैं। वो दिखने में समान होते हैं क्योंकि वो कार्य एक समान करते हैं, लेकिन उनकी जो मूल संरचना होती है वो अलग होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सरीसृपों का युग किसे कहा जाता है? तो हमने ये भी बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है, तो सरीसृपों का युग किसे कहा जाता है? मीसोजोइक महाकल्प कहा जाता है। तो देखिए ये हमने जितने भी क्वेश्चन लिए हैं ये किसी न किसी एग्जाम में आए हुए हैं, इसलिए आपको जो कुछ क्वेश्चन देखना रिपीटेड दिख रहे हैं क्योंकि अलग अलग एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो ये सभी क्वेश्चन जो है वो प्रीवियस एग्जाम में पूछे जा चुके हैं किसी न किसी भी एग्जाम में, तो ये सभी क्या है, इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से देखेंगे। नेक्स्ट है तितली, पक्षी और चमगादड़ के पंख, इनमें किसके अंतर्गत आएंगे? तो ये सभी जो होते हैं ये क्या होते हैं? समरूप, जिसको कि हम समवृत्ति भी कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो यहाँ पर देखिए साइंस से रिलेटेड है इसलिए इसमें क्वेश्चन आ गया है। ओजोन दिवस किस कब मनाते हैं? सितंबर सोलह को ओजोन दिवस मनाया जाता है। इसी दिन क्या होता, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है इस पर हस्ताक्षर हुए थे।
नेक्स्ट है, एक क्षेत्र के प्ररोहण में समयांतर क्रमबद्ध परिवर्तन को कहा जाता है। तो ये कहा जाता है अनुक्रमण। एक क्षेत्र के प्ररोहण में समयांतर क्रमबद्ध परिवर्तन को अनुक्रमण कहा जाता है। यह क्या है? दूध उत्पादन बढ़ाने से संबंधित है। नेक्स्ट है, भारत में श्वेत क्रांति के जनक किसे माने जाते हैं? तो श्वेत क्रांति के जनक जो माने जाते हैं भारत में वे के हैं, कौन है? डॉक्टर वर्गीज कुरियन। नेक्स्ट है, भारत में हरित क्रांति के जनक किसे माने जाते हैं? तो हरित क्रांति के जनक भारत में कौन है? M S Swaminathan. Next question है, मनुष्य किसके द्वारा जीवमंडल में पारिस्थितिक संतुलन बनाए रख सकता है? तो जो मनुष्य होते हैं ये जीवों की सापेक्ष संख्या के सूक्ष्म संतुलन को समझते हैं और इसी के आधार पर परिस्थिति में क्या करते हैं, संतुलन बनाए रख सकता है। नेक्स्ट है, विलीन जैवों का सूक्ष्म जैविक उपयोग निष्पादित किया जा सकता है। आंसर है ऑक्सीकरण द्वारा। ऑक्सीकरण द्वारा विलीन जीवों का सूक्ष्म जैविक उपयोग निष्पादित किया जाता है। नेक्स्ट है, सामान्य किसी विनिर्दिष्ट जैविक तंत्र का घटक न माने जाने वाले किसी विदेशी यौगिक को कहा जाता है जीनोबायोटिक्स। जीनोबायोटिक्स क्या है? सामान्यतः किसी विनिर्दिष्ट जैविक तंत्र का घटक न माने जाने वाले किसी विदेशी यौगिक को जीनोबायोटिक्स कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शब्द जीवमंडल से आशय क्या है? तो जो शब्द जीवमंडल है इससे आशय है पृथ्वी के गिर्द मृदा, जल और वायु का जो क्षेत्र वनस्पति तथा प्राणी जात का समर्थन करने में सक्षम होते हैं, यही क्या कहलाते हैं? जीवमंडल कहलाते हैं। यानी कि जहाँ पर जीव रहते हैं और यहाँ पर एक पारिस्थितिक संतुलन देखने को मिलता है, क्योंकि पृथ्वी के गिर्द मृदा, जल और वायु के जो क्षेत्र हैं वनस्पति तथा प्राणी जगत का, ये सभी आपस में सामंजस्य और समर्थन के साथ रहते हैं। नेक्स्ट है, किसी नदी में मछलियों का न होना किस बात का सूचक है? आंसर है निम्नीकरण का क्षेत्र। यदि कोई ऐसा नदियां हैं जहां पर मछली नहीं है तो वहां पर क्या पाया जाता है? जोन ऑफ डिग्रेडेशन, यानी कि निम्नीकरण का क्षेत्र होता है। यह उसके नीचे स्थित होता है जहां पर सीवेज को नदी में डिस्चार्ज करते हैं।
नेक्स्ट है, मरुस्थल का जानवर ग्रीष्म ऋतु में लंबी निद्रा में चले जाते हैं। तो जो मरुस्थल में जानवर होते हैं वे जब ग्रीष्म ऋतु आती है तब लंबी निद्रा में चले जाते हैं। तो इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है ग्रीष्म निष्क्रियता, आइस्टिवेशन। जाड़े के दिनों में शीत रक्तीय प्राणी जो होते हैं वो शीत निद्रा में चले जाते हैं। शीत निद्रा हाइबरनेशन क्या कहलाते हैं? जो जो जाड़े के मौसम होते हैं, शीत ऋतु होते हैं, उनमें वो निद्रा के में चले जाते हैं, उन्हें कहा जाता है शीत निद्रा। और जो ग्रीष्म काल में चले जाते हैं उन्हें कहा जाता है आइस्टिवेशन या ग्रीष्म निष्क्रियता। नेक्स्ट है, ऊतक से बना हुआ है जो ऑक्सीकृत होने पर जल उपलब्धि कराता है, वह कौन सा हो जाएगा? वसामय। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। ऊँट का जो कुकुद होता है, हम्प होता है, वो एडिपोस टिश्यू ऊतक से बना हुआ होता है जो ऑक्सीकृत होने पर जल उपलब्ध कराता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पी ए एच के उपापचयी मध्यवर्ती होते हैं अत्यंत। तो देखिए सबसे पहले तो पी ए एच इसका फुल फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म है पल्मोनरी आर्टेरियल हाइपरटेंशन। तो इसके जो उपापचयी मध्यवर्ती होते हैं वो अत्यंत क्या होते हैं? ऑप्शन नंबर ए डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। कैंसर जीन, विरूपजनिक और उत्परिवर्तनी जनी। तो कैंसर जनी, विरूपक जनी और उत्परिवर्तजनी ये क्या होते हैं? पल्मोनरी आर्टेरियल हाइपरटेंशन के उपापचयी होते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन से समजात अंग हैं? तो समजात के बारे में मैंने क्या बताया था? समजात वो होते हैं जो विभिन्न कार्यों के लिए उपयोजित हो जाने के कारण काफ़ी असमान दिखाने में असमान होते हैं, लेकिन जो उनकी मूल रचना होती है और भ्रूणीय परिवर्धन होते हैं वो सभी क्या होते हैं? समान होते हैं। तो इनमें से कौन सा आंसर राइट हो जाएगा? आंसर होगा इसका घोड़े और आदमी का अग्रपाद। नेक्स्ट है, स्पर्श रोम किसके शरीर में पाया जाता है? स्पर्श रोम जो है ये किसके शरीर में पाए जाते हैं? कीट जो होते हैं इनके शरीर में स्पर्श रोम पाया जाता है। जो कीट होते हैं इनकी जो बाहरी आवरण होती है वह किसकी बनी होती है? काइटिन की बनी हुई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पक्षी और चमगादड़ पक्षी और चमगादड़ अच्छा उड़ते हैं, चमगादड़ पक्षी से भिन्न है। तो ये क्या हो जाएंगे? किसके कारण? डायफ्राम के कारण।
नेक्स्ट है, प्रयोग और अप्रयोग का कानून इनके द्वारा प्रतिपादित किया गया था। तो प्रयोग और अप्रयोग इनका जो कानून है लैमार्क के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। नेक्स्ट है, सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? तो सबसे अधिक जो बायोडायवर्सिटी देखने को मिलती है वह कहाँ पर देखने को मिलती है? ये मिलती है उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणीय करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को क्या कहा जाता है? तो इन्हें हम कहते हैं पारिस्थितिकीय पद छाप। नेक्स्ट है, जीव विज्ञान की वह शाखा कौन सी है जो विलुप्त जीवों से संबंधित है? तो जीव विज्ञान की ऐसी वह शाखा कौन सी है जो विलुप्त जीवों से संबंधित है? ये है परमाणु विज्ञान। नेक्स्ट है, जैव विविधता क्या है? तो जैव विविधता हमने देखा कि वह कौन से उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में देखने को मिलती है। तो ये जैव विविधता बायोडायवर्सिटी है क्या? ये क्या होती है? तो एक वन होते हैं जो फॉरेस्ट होते हैं, उनमें बहुत से प्रकार के पेड़ पौधे और जीव जंतु पाए जाते हैं। तो वहाँ पर जो उनमें विभिन्नता पाई जाती है और विभिन्न अलग अलग प्रकार के पाए जाते हैं, तो उन्हें हम कहते हैं जैव विविधता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में निष्क्रिय अंगों वेस्टिजियल ऑर्गन्स का समूह कौन सा है? इनमें से मानव के शरीर में बताना है। वेस्टिजियल ऑर्गन्स उसे हम कहते हैं जिनका उपयोग हम हमारे शरीर में तो रहता है लेकिन उनका उपयोग हम नहीं करते हैं, उन्हें हम कहते हैं वेस्टिजियल ऑर्गन। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। मनुष्य के शरीर में निष्क्रिय अंगों का समूह कौन कौन सी है? निमेषक पटल, कृमि रूप, परिशोषिका, कर्ण, पेशियां, कॉक्सी हड्डी, ये सभी क्या होते हैं? अवशेषी अंग या निष्क्रिय अंग वेस्टिजियल ऑर्गन कहे जाते हैं। वैसे अंग जो हमारे पूर्वज में कार्यरत थे लेकिन अब हमारे शरीर में उनका कोई भी काम नहीं है, ऐसे अंग को हम वेस्टिजियल ऑर्गन्स कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैलेंटियोलॉजी का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पैलेंटियोलॉजी में हम किसका अध्ययन करते हैं? यहाँ पर हम फॉसिल्स के अध्ययन करते हैं।
नेक्स्ट है, श्वेत क्रांति नाम जो है संबंधित है, तो श्वेत क्रांति जो है वर्गीज कुरियन से संबंधित है। भारत में जो श्वेत क्रांति के जनक माने जाते हैं वे कौन हैं? वर्गीज कुरियन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन काल के जानवरों, पौधों एवं अन्य जीवों के संरक्षित अवशेषों या चिन्हों के अध्ययन का विज्ञान क्या कहलाता है? ये कहलाता है जीवाश्म विज्ञान या पैलेंटियोलॉजी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पक्षियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? पक्षियों के अध्ययन को ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? विकास का सिद्धांत जो है यह चार्ल्स डार्विन के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। नेक्स्ट है, ऑन्कोलॉजी किस बीमारी के उपचार से संबंधित है? ऑन्कोलॉजी कैंसर की बीमारी जो होती है इनके उपचार से जुड़ी हुई है। नेक्स्ट है, किस प्राणी के जीनोम को नवंबर में प्रकाशित किया गया था जो दस वर्ष तक बिना भोजन पानी के जीवित रह सकता है और मांस पिगलेट के रूप में भी जाना जाता है? तो यह कौन सी है? यह है, देखिए ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, टार्डिग्रेड। टार्डिग्रेड एक ऐसा प्राणी का जीनोम है जो दस वर्ष तक बिना भोजन और पानी के जीवित रह सकता है और मांस पिगलेट के रूप में भी जाना जाता है। इन्हें वाटर बियर्स भी कहा जाता है। जीनोम प्रोजेक्ट के द्वारा प्रमाणित हो चुका है और सभी जीव जीन का निन्यानवे पॉइंट नौ नौ परसेंट अपने प्रजाति के समान होता है। जीनोम के द्वारा मानव के विकास के विभिन्न पहलुओं पर शोध किया जा रहा भी है और कुछ जीव वातावरण जैसे सूर्य का प्रकाश, वायु आदि से अपना भोजन प्राप्त कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे व्यवहारिक मनोविज्ञान का जनक माना जाता है? तो किसे माना जाता है? एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी का जनक माना जाता है विल्हेम वुंडत को। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी का जनक माना जाता है विल्हेम वुंडत को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश की अवधारणा अंधविश्वास भरी मान्यताओं पर आधारित है। तो सांप और सीढ़ी की अवधारणा जो है वह अंधविश्वास भरी मान्यताओं पर आधारित है। सांप और सीढ़ी खेल मुख्यतः बच्चों के मनोरंजन के लिए शुरू किया गया था और सांप और सीढ़ी खेल वास्तविकता एवं तकनीकी दृष्टि से पूरी तरह प्रमाणित नहीं कहा जा सकता है। जो देखिए शतरंज की शुरुआत हुई थी वह भारत से ही मानी जाती है और ग्रैंड मास्टर की उपाधि चेस में ही दिया जाता है। जो चेस खेलते हैं उन्हें ग्रैंड मास्टर कहा जाता है, यानी कि उसमें जो आ, कुछ सफलता हासिल की तो उन्हें कहा जाता है ग्रैंड मास्टर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक उचित अनुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो ये क्रम में व्यवस्थित करना है। तो सबसे पहले क्या होगा, उत्परिवर्तन, फिर जननात्मक विगलन, फिर क्या आएगा, प्राकृतिक चयन और फिर विकास। तो ये सब एक तरीके से क्रम में ऑर्डर हो जाएंगे। पहले उत्परिवर्तन होगा, फिर जननात्मक विगलन होगा, फिर प्राकृतिक चयन होगा, फिर विकास होगा। तो ये ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, जीवन की उत्पत्ति के बारे में ओपेरिन का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो ओरिजिन ऑफ लाइफ, मैंने बताया था कि ये पुस्तक, ये सिद्धांत किसके द्वारा लिखा गया है, ओपेरिन का है। तो ये किससे संबंधित है? तो ये इनका जो सिद्धांत है यह रासायनिक विकास से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रजा प्रजातियों की व्यक्तिगत संख्या को बनाए रखने और उनके विलोपन को रोकने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आवश्यक है? तो आंसर हो जाएगा श्वसन। प्रजातियों की व्यक्तिगत संख्या को बनाए रखने और उनके विलोपन को रोकने के लिए श्वसन जो है वह आवश्यक है। नेक्स्ट है, वैसे अंग जिनकी मौलिक संरचना तो एक समान होती है परंतु उनके द्वारा किया जाने वाला कार्य भिन्न होता है, क्या कहे जाते हैं? तो ये कहे जाते हैं समजात अंग। इनकी जो संरचना होती है, यानी कि हम जो देखते हैं वो क्या होते हैं, एक समान होते हैं, लेकिन उनके जो काम होते हैं वो अलग अलग होते हैं, यही कहलाते हैं समजात अंग। नेक्स्ट है, a type of reproduction in which a part of a plant body develops into a new individual is called. ये क्या कहलाते हैं, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन कहलाते हैं। Vegetative propagation, a type of reproduction in which a part of a plant body develop into a new individual, यही कहलाता है वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। इसको हिंदी में कहा जाता है वर्धी प्रवर्धन। ये क्या होता है, एक प्रकार का पुनरुत्पादन जिसके एक अलग भाग पादप का विकसित होता है, उसे ही वर्धी प्रवर्धन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मत्स्य वर्ग को विशेषता क्या नहीं है? मत्स्य वर्ग की विशेषता कौन सी नहीं है? तो मत्स्य जो होते हैं गल गलफड़ों से सांस लेते हैं, बिल्कुल सही है। हड्डी उपास्थिति का अंतःकाल, ये भी सही है। शल्क का बहिर्कंकाल होता है, ये भी सही है। लेकिन स्यूडोकॉलम की उपस्थिति ये मछलियों की विशेषता नहीं है।
मत्स्य वर्ग के प्राणियों में जो हृदय होते हैं वो दो चैम्बर के होते हैं। हार्ट जो होता है वो दो चैम्बर के होते हैं और इनमें केवल अशुद्ध रक्त ही पंप होता है। और ये जो होते हैं लवणीय और मृदु जल में पाए जाते हैं। ये जल में अंडे देने वाले वर्टिब्रेट हैं, ठीक है, जल में अंडे देते हैं। हिप्पोकैम्पस एक समुद्री मीन है जिसे समुद्री घोड़ा भी कहा जाता है। हिप्पोकैम्पस जो होता है समुद्री घोड़ा कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं। जैविक खेती के संवर्धन के लिए किस राज्य सरकार ने शून्य बजट प्राकृतिक कृषि योजना की शुरुआत की थी? तो ये किया गया था आंध्र प्रदेश के द्वारा। अब हमारे जो सिक्किम है भारत के एकमात्र ऐसा राज्य है जहाँ पे पूरी तरीके से जैविक खेती होती है। नेक्स्ट है डैश समरूप अंग हैं। समजात मतलब जो देखने में तो समान होते हैं लेकिन उनके काम भिन्न होते हैं, वो समजात होते हैं। और समरूप उल्टा हो जाएगा, जिनके काम समान होते हैं लेकिन देखने में विभिन्न होते हैं।